गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का हमारे जो टॉपिक है वो है टिश्यू। तो चलो सबसे पहले देखते हैं। काफ़ी शॉर्ट में हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। बहुत ही लेंथी टॉपिक है ये। तो टिश्यू क्या है? Tissue is a group of cell that are similar in structure having same function. तो टिश्यू सेल का एक ग्रुप होता है जिसका कार्य क्या होता है? सेम होता है, सेम फंक्शन होता है। तो टिश्यू आपको मालूम है प्लांट टिश्यू होता है और एनिमल टिश्यू, दो टाइप के टिश्यू हो सकते हैं। सबसे पहले हम प्लांट टिश्यू को लेके चलते हैं। तो प्लांट टिश्यू जो फर्दर डिवाइड है meristematic tissue and permanent tissue. Meristematic tissue जो डिवाइड है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड है, एपिकल मेरिस्टम, इंटरकैलरी और lateral meristem. Permanent tissue is further divided into two parts, simple tissue and complex tissue. Simple tissue is divided into three parts, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma, and complex tissue is divided into two parts, xylem and phloem. तो सबसे पहले हम देखते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और परमानेंट टिश्यू में। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या होते हैं कि उसमें प्लांट्स में हमेशा सेल डिवीज़न होती रहती है जब तक प्लांट्स जिंदा रहेगा। और परमानेंट टिश्यू में क्या होता है, हमेशा सेल डिवीज़न नहीं होती, इसमें खाली मैच्योर सेल होते हैं। अब ये जो तीन टाइप के सेल हैं, एपिकल मेरिस्टेम में क्या होता है, ये मेनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्लांट्स की लेंथ इंक्रीज करने के लिए, समझ में आया? और जो इंटरकैलरी होते हैं ये जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं ब्रांचेस की ग्रोथ के लिए। और लेटरल मेरिस्टेम जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं ये width of the plant, plant की चौड़ाई के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट, परमानेंट टिश्यू में क्या होता है, ये हमेशा सेल डिवीज़न इसके अंदर नहीं होता है, इसमें जो भी सेल होते हैं वो क्या होते हैं, मैच्योर होते हैं। परमानेंट इसमें मतलब कि हमेशा सेल डिवीज़न नहीं होता है। ये दो पार्ट्स में डिवाइड हैं, सिंपल टिश्यू और कॉम्प्लेक्स। सिंपल में क्या होता है कि इसमें ये सेम सेल होते हैं, जितने भी सेल होते हैं क्या होते हैं, सेम सेल होते हैं, एक जैसे सेल होते हैं। और कॉम्प्लेक्स टिश्यू में क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेल होते हैं। पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा, इसका हम शॉर्ट फंक्शन आपको बताते हैं। ये रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होते हैं, ये प्लांट्स को मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं और न्यूट्रिएंट्स को स्टोर करते हैं। और कॉम्प्लेक्स टिश्यू में जाइलम और फ्लोएम, सबको मालूम होगा, आपने पढ़ा होगा। जाइलम का मेन वर्क क्या होता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर और कंडक्शन ऑफ वाटर। और फ्लोएम का क्या काम है, फ्लोएम का जो मेन काम होता है वो क्या है, ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड, फूड का जो ट्रांसपोर्ट करती है फ्रॉम लीव्स टू रूट। और जाइलम में क्या होता है, वाटर ट्रांसपोर्ट होता है। कैसे, रूट से एरियल पार्ट में, अपर पार्ट्स में। समझ में आया? तो इसको आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट टॉपिक में डिटेल में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की जो है डिटेल हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.